नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar डेली बुलेटिन में आपका स्वागत है। न्यूज बुलेटिन के मुख्य स्पॉन्सर हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर। नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। दस के बाद चौसा में कुछ बड़ा करने की योजना बना रहे हैं प्रभावित किसान। शादी से पहले ही गहने और रुपए लेकर भाग गई युवती, पुलिस से शिकायत। 15 मार्च तक बढ़ाई गई मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना की तिथि। हथियार के बल पर अपराधियों ने युवक से लूट ली मोबाइल व बाइक। पटना से चोरी किया गया ट्रक औद्योगिक थाना क्षेत्र के दलसागर से बरामद। ट्रेन से उतरने के दौरान रोहतास के हरेंद्र पांडे की बक्सर स्टेशन पर मौत। अपनी मांगों के समर्थन में आंगनबाड़ी सेविकाओं का प्रदर्शन, स्टेशन रोड जाम। गरीब बच्चों को मिलेगा कंप्यूटर का निःशुल्क प्रशिक्षण। कामधेनु नेक्स्ट, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। आप जो यह दृश्य देख रहे हैं, चौसा के पास स्थित थर्मल पावर का मुख्य प्रवेश द्वार है। यहाँ बीते दिन बक्सर से रोहतास जाने के क्रम में किसान नेता चौधरी राकेश टिकैत कुछ देर के लिए रुके। वे पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत रो-, रोहतास जिले के कोचस प्रखंड अंतर्गत हरिपुर गांव जा रहे थे। इसी बीच चौसा थर्मल पावर के गेट पर किसानों ने उनके स्वागत की पहले से तैयारी कर रखी थी। इसमें अधिकांश वही किसान शामिल थे जो बनारपुर में धरना दे रहे हैं। इन लोगों से वहां बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ तो कुछ लोगों ने चौंका देने वाली बातें कही, जैसे बगैर मुआवजे के भी कुछ जमीनें ली जा रही हैं। वहीं दूसरी तरफ इस आंदोलन में सक्रिय भागीदारी कर रहे लोगों ने बताया, 10 मार्च तक का समय जिला प्रशासन के पास है, अगर वह बात करता है तो करे, अन्यथा यहाँ फिर बड़ी संख्या में किसान जमा होंगे और ज़रूरत पड़ी तो एसजीवीएन, जिसे भी एसटीपीएल भी कहा जा रहा है, कि मुख्य गेट को हम लोग जाम कर देंगे, वहां दीवार चुन दी जाएगी, अर्थात मुख्य गेट को दीवार बनाकर बंद कर दिया जाएगा। इस पूरे प्रोजेक्ट को ठप करने की तैयारी भी से आप कह सकते हैं। हालांकि प्रशासन इस मामले में किसानों से बात नहीं करके पता नहीं कौन सी रणनीति अपना रहा है, लेकिन जो वहां बातचीत की के अंश हमारे हाथ लगे हैं उसे आप यहां गौर से सुनिए।
हालाँकि उस बातचीत में एक अंश ऐसा भी है जिसमें पूर्व मंत्री अखलाक अहमद जो चौधरी राकेश टिकैत के साथ वहां मौजूद थे, उन्होंने गैर लोकतांत्रिक तरीके का विरोध किया। उन्होंने कहा जो भी करना है हमें नियम के अनुकूल ही करना है।
एक बार पूरा तैयारी करके और यहाँ दो तीन हजार आदमी के साथ बैठ करके एकदम ब्लॉक करिए।
दस तारीख को हम लोग जो टाइम दिए हैं सर दस तारीख को हम लोग इसका गेट पर दीवार जोड़ देंगे अगर मैंने वार्ता के लिए नहीं आया डीएम तो। उसी का सीमेंट उसी का बालू और उसी का ईटा हम लोग जोड़ देंगे।
जब इतना कर लीजिएगा तो सब डिमांड पूरा हो जाएगा।
बस चौधरी साहब का वहाँ से आशीर्वाद
नहीं नहीं खाली संगठन
एकदम एक।
हम
नहीं नहीं ठीक है हम तो आते जाते रहेंगे हम।
सरों की तादाद बढ़ाओ। भीड़ लोकतंत्र की लड़ाई भीड़ तंत्र हो।
जी जी। जी जी बच्चे तक लाएँगे घबराइए मत सर।
लाठी से लाठी से नहीं।
छोटे छोटे बच्चे लाएँगे।
लोकतंत्र की लड़ाई भीड़।
शांतिपूर्ण।
बुलेटिन की दूसरी सुर्खी डुमरांव थाने से जुड़ी हुई है। जिस युवती की शादी 28 फरवरी को होने होनी थी वह शादी से ठीक एक की सुबह घर से डेढ़ लाख रुपए के गहने, तीस हजार रुपये नगद लेकर भाग गई है। सूत्रों के अनुसार उस परिजनों ने तिलक चढ़ा दिया था, 28 को शादी होनी थी, लेकिन वह संभवतः शादी की नीयत से अपने किसी प्रेमी के साथ फरार हो गई है। पुलिस इसकी जांच कर रही है। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, 15 मार्च तक बढ़ा दी गई है मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत आवेदन करने की तिथि। आप यहाँ जो तस्वीरें देख रहे हैं, पिछले दिनों बीकॉम की छात्राओं ने भी कॉलेज के प्राचार्य को ज्ञापन देकर यह आरोप लगाया था, कॉलेज की लापरवाही के कारण उन्हें कन्या उत्थान योजना का लाभ नहीं मिल रहा है। ऐसी छात्राओं के लिए सूचना है जो स्नातक उत्तीर्ण कर चुकी हैं, वे 15 मार्च तक ऑनलाइन मेधा सॉफ्टवेयर आवेदन कर सकती हैं। जो तिथि 28 फरवरी को ही समाप्त हो रही थी, अब उसे 15 तक बढ़ा दिया गया है। बुलेटिन की चौथी सुर्खी भी डुमरांव थाने से ही जुड़ी हुई है। हथियार के बल पर युवक से बीते दिन मोबाइल, बाइक और कुछ रुपए लूट लिए जाने की बात सामने आई है। पीड़ित युवक डुमरांव थाना के कुल्हवा गांव का रहने वाला है, जो डुमरांव आ रहा था। बनेजी डेरा के पास तीन बाइक सवार अपराधियों ने पिस्तौल के बल पर गुड्डू राम से उसकी पैशन प्रो बाइक, मोबाइल और कुछ रुपए जबरन छीन लिए। इसकी शिकायत पीड़ित ने डुमरांव थाने में की है। पुलिस के अनुसार इस मामले की जांच चल रही है। इसकी सत्यता और अपराधियों की पहचान का प्रयास किया जा रहा है। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, औद्योगिक थाने की पुलिस ने पटना से चोरी किया गया ट्रक बीते दिन मंगलवार को बरामद किया। एनएच किनारे दलसागर गांव के पास यह ट्रक लावारिस हाल में खड़ा था। हालांकि इसको चोरी करने वाले चोर वहां से फरार थे। थानाध्यक्ष मुकेश कुमार के अनुसार यह ट्रक 27 फरवरी की रात अल्ट्राटेक सीमेंट के पार्किंग से चोरी हुआ था। यह पटना सिटी के रहने वाले किसी व्यक्ति का वाहन है। सूचना मिलने पर औद्योगिक थाने की पुलिस ने समय रहते इस वाहन को जब्त कर लिया।
बुलेटिन की छठी सुर्खी है, स्टेशन पर ट्रेन से उतरने के दौरान मंगलवार सुबह पौने दस बजे के लगभग हरेंद्र पांडे पचपन वर्ष की मृत्यु हो गई। वे रोहतास जिला के धर्मकंधा गांव के रहने वाले हैं। सूचना के अनुसार वे पटना से अर्चना एक्सप्रेस में सवार हो गए थे, जो बक्सर में नहीं रुकती है। उसी से उतरने के दौरान स्टेशन पर यह हादसा हुआ। उनकी बेटी की शादी भी तय थी। इसको लेकर पूरा परिवार मर्माहत है। इस दुखद घटना ने सबको झकझोर दिया है। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं ने मिलकर बीते दिन स्टेशन रोड को जाम कर दिया। शहर के ज्योति चौक पर प्रदर्शन कर रही इन महिलाओं को थानाध्यक्ष एवं बीडीओ ने मिलकर वहां से हटाया। फिर इनका कार्यक्रम वहां से परिवर्तित होकर कबलदा सरोवर पहुंच गया, जहां इन लोगों ने घंटों धरना दिया और कहा, सरकार हमारी मांगें नहीं मान रही है। आंगनबाड़ी सेविकाओं से जितना काम लिया जा रहा है उन्हें सरकारी कर्मचारी का दर्जा मिलना चाहिए। इनके मांग पत्र में एक दर्जन से अधिक विषय को उल्लेखित किया गया था, जिसमें तत्काल सेविका को पच्चीस हजार एवं सहायिका को अठारह हजार रुपये मानदेय देने की मांग भी रखी गई है, जबकि इनकी प्रमुख मांग है आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को सरकारी कर्मचारी का दर्जा मिले।
कोर्ट ने कह दिया कि सेविका भी ग्रेच्युटी के हकदार हैं। तो जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि सेविका भी ग्रेच्युटी के हकदार हैं और सरकारी कर्मचारी के दर्जा के लायक हैं, तो भारत सरकार को भी मान लेना चाहिए कि सरकारी कर्मचारी का दर्जा सेविका को मिलना चाहिए और उन्हें भी ग्रेच्युटी का लाभ मिलना चाहिए।
कहता है कि चार घंटा का काम है आठ घंटा दस घंटा काम लेता है हम लोग से।
कितनी महिलाएं आप लोग हैं किस किस प्रखंड से आई हैं?
हम लोग सारे प्रखंड से ग्यारहों ब्लॉक से सारी सेविका सहायिका हम लोग जुटे हुए हैं और जनसंख्या आप देख ही रहे हैं कि कितनी सारी जनसंख्या है। जनसंख्या भारी मात्रा में है हमारी और जब तक सरकार हमारी मांगों को पूरा नहीं करती है तब तक हम हम लोग इसी तरह से आंदोलन करते रहेंगे।
किस ब्लॉक से हैं आप क्या नाम है आपका?
चौसा से मैं रीता देवी प्रखंड अध्यक्ष।
बुलेटिन की आठवीं सुर्खी वैसे गरीब बच्चों के लिए खास खबर है जो कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, उन्हें निःशुल्क प्रशिक्षण देने के लिए दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत, जिसे आप डे नुलम भी कह सकते हैं, अब छात्रों को निःशुल्क प्रशिक्षण मिला करेगा। सिंडिकेट के पास बीते दिन इस एडवांस कंप्यूटर सेंटर का उद्घाटन नगर परिषद की कार्यपालक पदाधिकारी प्रेम स्वरूपम ने किया। संचालनकर्ताओं के अनुसार लगभग डेढ़ सौ छात्र छह माह का प्रशिक्षण यहाँ निःशुल्क प्राप्त कर सकते हैं। उन्हें जीविका से जुड़ी टेक्निकल जानकारी भी दी जाएगी और यह पूरा कोर्स निःशुल्क होगा। यह गरीब लोगों के लिए एक अच्छा मौका है। आज की बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं Buxar Khabar. हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।